हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. आज आपकी एंथ्रोपोलॉजी सीरीज का डे 11 है। आज हम डिस्कस करेंगे about political organisation and social control part 1। But before I start, जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि बहुत ज़रूरी है आपका बेसिक कॉन्सेप्ट पे काम करना और उसी चीज़ पे हम इस सीरीज़ में डिस्कस कर रहे हैं। ना बेसिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप सीक्वेंस में पढ़ें। रीज़न there being, जिस तरह से आपके बेसिक्स डेवलप होंगे, एक basic line of thought sequence में डेवलप होगा, वही लाइन ऑफ थॉट आपका एग्जाम में आंसर्स में भी रिफ्लेक्ट होता है। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर आप इस सीरीज को थोड़ा लेट ज्वाइन कर रहे हैं, कोशिश करें कि आप डे 3 से शुरू करें और डे 4, डे 5 कल्चर, सिविलाइजेशन, फैमिली, मैरिज से होते हुए आप इकोनॉमिक एंथ्रोपोलॉजी शुरू करके फिर यहाँ पे पढ़ें, क्योंकि यही लाइन ऑफ थॉट है जो आप एग्जाम में भी जो है यूज करेंगे। तो चलिए इसी चीज को ध्यान में रखते हुए अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं। जब भी हम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन और सोशल कंट्रोल की बात करते हैं, हम बेसिकली यहाँ पे पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी की बात कर रहे हैं। अब जब भी हम पॉलिटिकल शब्द की बात करते हैं, हमें पता है कि हम पावर की बात कर रहे हैं, हम अथॉरिटी की बात कर रहे हैं और हम लीडरशिप की बात भी कर रहे हैं। यानी कि the moment you say political anthropology, political anthropology basically study है पावर की, अथॉरिटी की, लीडरशिप की, लेकिन किस तरह की सोसाइटीज में। अब ये भी चीज हमने कई बार डिस्कस की है कि the beauty of anthropology is that it not only studies modern societies but it studies primitive societies, right? यानी कि जब भी हम पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी की बात करेंगे तो we are actually studying about power, authority, leadership in both modern and primitive societies. लेकिन हमेशा ही पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी का मतलब सिर्फ लीडरशिप को समझना नहीं होता। We also have to understand कि पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी का या किसी भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का एजेंडा बहुत ही ज़्यादा वाइडर होता है। उस पर्टिकुलर सोसाइटी में किस तरह के फंक्शंस होंगे, फॉर एग्जांपल किस तरह के इकोनॉमिक फंक्शंस होंगे, किस तरह का कल्चरल डेवलप होगा, उसका उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिटिकल अथॉरिटी का इसमें बहुत बड़ा हाथ होता है। इसका एक बहुत ही अच्छा जो है हम एग्जाम्पल समझते हैं। अब क्या एग्जाम्पल हो सकता है? बहुत अच्छा एग्जाम्पल होता है कि पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वही डिसाइड करती हैं कि आपके इकोनॉमिक सिस्टम्स कैसे होंगे।
राइट। ऐसा नहीं है कि ये इस पर डिपेंड नहीं करता कि वहाँ पे कंडीशंस क्या होंगी, लेकिन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस का बहुत बड़ा रोल होता है इसमें। फॉर एग्जांपल इकोनॉमिक सिस्टम्स है। अब हमने पढ़ा था, फॉर एग्जांपल अगर हम पिछले लेक्चर को ही याद करें, there is something called potlatch. Potlatch ceremony के बारे में हमने पढ़ा था ब्रिटिश कोलंबिया में। अब हमने क्या पढ़ा था, पॉटलैच सिस्टम में एक चीफ होता है जो कि रिसोर्सेज को डिवाइड करता है अमंग इट्स सब्जेक्ट्स। तो चीफ डिसाइड कर रहा है कि रिसोर्सेज कैसे जो है डिवाइड होंगे, यानी कि एक पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है, जिसके पास लीडरशिप है, जिसके पास पावर है, वो डिसाइड कर रहा है कि इकोनॉमिक सिस्टम्स कैसे होंगे। Then we had also talked about barter system. Barter system किस तरह से वर्क करेगा, कहीं ना कहीं इसमें भी उस पर्टिकुलर ट्राइब में, उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में <clears throat> जो भी लीडर होंगे, चाहे इनफॉर्मल लीडर हो सकते हैं, फॉर्मल लीडर्स हो सकते हैं, वो भी डिसाइड करते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी स्टडी है उन सभी सिस्टम्स की जो कहीं ना कहीं जो आम जनता है वहाँ की, जो भी वहाँ पे पब्लिक है, उनके लिए जो गोल्स डिसाइडेड हैं for getting a social order, for giving them एक legit economic systems, for giving them a legit culture, वो होता है। इसीलिए जब भी हम पॉलिटिकल एंथ्रोपोलॉजी की डेफिनेशन की बात करते हैं, according to Swartz it's a study of the processes जो कि इन्वॉल्व होते हैं कि किस तरह के पब्लिक गोल्स होंगे, to determine what could be the public goals, to implement the public goals, कि आपने एक बार पब्लिक गोल्स डिसाइड कर ली, उसके बाद आप उनको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं। पॉटलैच में चीफ अपने हिसाब से जो है रिसोर्सेज डिवाइड कर रहा है। So how to divide, what to divide, right, and doing this with the use of power for the entire group is what is known as your political anthropology, right. तो आई होप आपको बेसिक डेफिनेशन समझ में आ गई कि political anthropology is not just about power, authority, leadership, but it is about कि पब्लिक के लिए जो आम जनता है वहां पे, जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लोग हैं, जो ट्राइब के मेंबर्स हैं, जो जो आपकी बैंड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स हैं, उनकी क्या गोल्स होने चाहिए, उनको किस तरह से डिटर्मिन किया जाए, किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाए by the use of power vested in the authority. ठीक है जी, सिंपल था। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> But your topic for the day is political organisation. अब हमने पढ़ा कि पॉलिटिकल <clears throat> अथॉरिटी जो है डिसाइड कर रही है। अब किस तरह की अथॉरिटीज हो सकती हैं, किस तरह के स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, वो हम पढ़ते हैं पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन में। सो बेसिकली पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या है? पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक एजेंडा है कि अपनी ट्राइब में, अपनी कम्युनिटी में maintenance of orderly social relations रखे। Why are we saying orderly social relations? Orderly social relationship का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि सोसाइटी जो है पीसफुली चले, बाय ऑर्डर चले। इट मीन्स कि इसके एक ब्रॉडर पैरामीटर्स है। मान लीजिए कि कोई भी सोसाइटी पीसफुल या ऑर्डरली कैसे चलेगी जब उनके पास रिसोर्सेज बहुत हैं। इसका मतलब है कहीं ना कहीं इकोनॉमिक सिस्टम्स जो हैं, जो डिसाइड करते हैं कि रिसोर्सेज किस में कैसे डिवाइड होंगे, वो भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन डिवाइड करती हैं, डिसाइड करती हैं। सिमिलरली अगर आप मान लो कि ट्राइब्स में कॉन्फ्लिक्ट हो सकते हैं, तो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कैसे होगा, इसमें भी तो किसका रोल बहुत ज़्यादा होता है, जो वहाँ की पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसके पास बहुत ज़्यादा पावर है। आगे जाके हम एक एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन समझेंगे, आप बेसिक समझिए पहले। सो बेसिकली पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का एजेंडा क्या है कि ऑर्डरली सोशल रिलेशनशिप्स जो है between different groups of the tribe और ऑफ बैंड, उसको जो है वो ऑर्डरली uh, बनाए। ठीक है जी। अब ये कैसे हो रहा है, किस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस हो रही हैं, ये पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ से आपका फॉर्मल टॉपिक शुरू होता है कि टाइप्स ऑफ पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस कौन-कौन सी हैं। <clears throat> पहली टाइप की पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन होती है बैंड ऑर्गेनाइजेशन। अब हम पढ़ते आए हैं कि सोसाइटीज पहले आपकी हंटिंग गैदरिंग सोसाइटीज थी। तो जो ये हंटिंग गैदरिंग सोसाइटीज हैं जो बेसिकली फोरेजिंग या फूड कलेक्टिंग करती थी, छोटी-छोटी सोसाइटीज होती थी, और बेसिकली बिकॉज एक जगह सारे रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं थे तो इसीलिए हमेशा ही नोमैडिक पाए जाते थे ये लोग, राइट। नोमैडिक यानी कि एक जगह से दूसरी जगह रिसोर्सेज की खोज में जा रहे थे। तो ऐसी जो छोटी-छोटी सोसाइटीज थी इनको आप बैंड ऑर्गेनाइजेशन कहते हो। अब बिकॉज इन सोसाइटीज का मेजर एजेंडा क्या था, सबसिस्टेंस का, कि हमें अपने लिए सबसिस्टेंस के लिए यानी कि अपने जीवन यापन के लिए सामान इकट्ठा करना है in terms of food, in terms of hunting, in terms of gathering things. इसीलिए आप देखोगे कि ये कभी भी सोसाइटी प्रॉपरली बनाने पे काम नहीं कर पाए, क्योंकि ये हमेशा ही अपने जीवन यापन में लगे रहे। इसीलिए आप देखोगे कि इनमें अथॉरिटी बहुत ही ज़्यादा इनफॉर्मल रही है। देखा जाता था कि लेट्स से कि अथॉरिटी आपको बहुत ही इनफॉर्मल बेसिस पे मिल जाती थी। देयर वाज अ पॉसिबिलिटी कि आप because you are the oldest आपको अथॉरिटी दे दी गई, uh, या फिर let's say you are very good at hunting तो आपको जो है अथॉरिटी दे दी जाती थी बिकॉज आप उस बैंड के लिए रिसोर्सेज लेके आते थे, फूड लेके आते थे। इसका मतलब है कि बहुत ही इनफॉर्मल अथॉरिटी थी, कोई फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी। और क्योंकि कोई फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी तो रिसोर्सेज अब कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो, रिसोर्सेज डिस्ट्रीब्यूट होते थे on the basis of reciprocity. Reciprocity को हमने काफ़ी डिटेल में इकोनॉमिक एंथ्रोपोलॉजी में डिस्कस किया है, ये अपने आप में एक अलग टॉपिक है, पर मैं आपको बहुत बेसिक याद करा देती हूँ। रेसिप्रोसिटी में बेसिकली अगर आप किसी को कोई रिसोर्स दे रहे थे तो आप उसके बदले में कोई मॉनेटरी वैल्यू एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, बिकॉज उस समय एग्जिस्ट ही नहीं करती थी। तो क्योंकि <clears throat> सोसाइटीज बहुत इनफॉर्मल थी, नोमैडिक थी, तो फॉर्म ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन भी वैसा ही था। एंड सोसाइटीज जो है बहुत ही ज़्यादा इगैलिटेरियन थी। इगैलिटेरियन याद रखना, इगैलिटेरियन हमें लगता होता है कि शायद इसका मतलब है हर कोई इक्वल है, नहीं, हर कोई इक्वल नहीं है, लेकिन अगर आपको कोई अथॉरिटी की पोजीशन चाहिए that is open for everybody, कि रिसोर्सेज के लिए हर कोई इक्वल एक्सेस कर सकता है। Eventually there can be different conditions for it. मैं आपको समझाती हूँ फॉर एग्जाम्पल कैसे। मैंने आपको बोला कि इनफॉर्मल अथॉरिटी है, यानी कि कोई भी जो है हेड बन सकता है, तो access to that position is open to everybody, लेकिन अब मिले किसे, that can depend upon separate skill set. For example हो सकता है because you were old, आपका स्किल सेट मैच कर गया, आपको अथॉरिटी मिल गई। एक और स्किल सेट क्या हो सकता है कि because आप जो है बहुत ही ज्यादा हंटिंग अच्छी कर रहे थे, उस बैंड को आप खाना ला के दे रहे थे, it can be for you. तो बेसिकली इगैलिटेरियन सोसाइटीज थी कि एक्सेस टू पावर सबके लिए इक्वल है, लेकिन इवेंचुअली मिलती किसको है वो डिफर कर सकता है। ऑल्सो बिकॉज बहुत ज्यादा फॉर्मल सिस्टम्स नहीं थे, तो देखा गया है कि जब भी कॉन्फ्लिक्ट होता था, चाहे विद इन दीज बैंड्स चाहे बिटवीन डिफरेंट बैंड्स, तो बहुत ही इनफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट सॉरी डिस्प्यूट रेजोल्यूशन होता था। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ऑस्ट्रेलियन एबोरिजिनीज की बात करो तो वहां पे कोई फॉर्मल इशू नहीं था या कोई फॉर्मल मैकेनिज्म नहीं था वो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। वो जो है स्पीयर थ्रोइंग कर लेते थे। स्पीयर क्या होता है? <clears throat> जो भाला कहते हो आप। So by throwing these spears उनका डिस्प्यूट रेजोल्यूशन हो जाता था। जो वहां पे जीत गया वो डिस्प्यूट भी जीत गया, राइट। और क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये नोमैडिक पीपल थे, इनका एजेंडा वाज सबसिस्टेंस, तो इनकी सबसिस्टेंस भी डिपेंड करती थी कि सीजन किस तरह से है। इसके बहुत अच्छा एग्जाम्पल आप लिखोगे इनुइट पीपल, कि किसी सीजन में जहां पे ज्यादा रिसोर्सेज होते थे दे वुड मूव देयर, किसी और सीजन में कहीं और ज्यादा रिसोर्सेज होते थे दे वुड मूव देयर। तो पहले आप सारे कैरेक्टरिस्टिक्स बताओगे, उसके बाद आप इसका एग्जाम्पल भी दोगे। लेकिन अब इस पूरी चीज का एक एक्सेप्शन है। आपने यहाँ पे ये चीज समझी थी कि इनका बेसिक काम जो है फोरेजिंग या फूड कलेक्टिंग था, लेकिन सिर्फ फोरेजिंग एंड फूड कलेक्टिंग इकलौता इनका कंडीशन तो नहीं है ना। They they can be nomadic, they can be people with informal authority, they can be people जो इगैलिटेरियन है, दे कैन बी पीपल जो रेसिप्रोसिटी पे काम करते हैं। तो एक यहाँ पे ट्राइब पाई जाती है नेटिव अमेरिकन सोसाइटीज, जो कि कैटेगोरिकली पैसिफिक कोस्ट पे रहती है। अब क्योंकि ये पैसिफिक कोस्ट पे रहती थी, इन्हें रिसोर्सेज की कमी नहीं थी, हमेशा यहाँ पे सैल्मन या फिशेस जो है पाई जाती थी, but still they chose to live in informal authority, they chose to live as band organisation. तो जो ये डेफिनेशंस हैं ये बहुत ही हार्ड एंड फास्ट नहीं है, बिकॉज सोसाइटीज इतनी ज़्यादा है, प्रिमिटिव सोसाइटीज इतनी ज़्यादा है कि उनकी कंडीशंस डिफर कर सकती हैं। तो जब भी आप बैंड ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, पहले आप इनके बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स लिखेंगे।
उसके बाद आप इनमें जो भी आपको एग्जाम्पल लगता है, फॉर एग्जाम्पल हमने इनुइट पीपल दिया है वो लिखेंगे, लेकिन फिर एक पूरी चीज का आप एक्सेप्शन भी लिखेंगे कि यहाँ पे एग्जैक्टली <clears throat> कुछ ट्राइब्स ऐसी मिलती हैं जो शायद बैंड ऑर्गेनाइजेशन में पा, पाई जाती हैं, इनफॉर्मल अथॉरिटी में पाई जाती हैं, लेकिन उनके पास रिसोर्सेज स्कार्सिटी की दिक्कत नहीं है, वो फूड कलेक्ट नहीं करती हैं, रादर पैसिफिक कोस्ट के पास रहने की वजह से उनके पास बहुत ज़्यादा सैल्मन या फिशेस का रिसोर्स पाया जाता है। ठीक है जी। अब यहाँ पे आपने एक बहुत अच्छी चीज सीखी कि अथॉरिटी सेंट्रलाइज नहीं है, राइट, यानी कि ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आपकी अनसेंट्रलाइज अथॉरिटी का, राइट। सो टेक्निकली जब डिस्कशन शुरू होता है, मुझे सबसे पहले आपको ये बताना चाहिए था अनसेंट्रलाइज सोसाइटी का अथॉरिटी का एग्जाम्पल है ये, बट क्योंकि अब आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पता लग गए तो अब आपको डायरेक्टली पता लग रहा है कि कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, राइट, बहुत ही इनफॉर्मल है and depending upon certain characteristics हो सकता है आपको कोई अथॉरिटी दे दी जाए, but it's very very temporary. ठीक है जी, समझ में आया। अब एक और हम अनसेंट्रलाइज सोसाइटी की बात करते हैं, राइट। नेक्स्ट हमारी अनसेंट्रलाइज सोसाइटी कौन सी है? ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन। अब ना ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशंस को आप समझो। ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशंस में बेसिकली क्या होता है, मान लीजिए कि कोई एक क्लैन है ना, क्लैन की एग्जांपल समझते हैं, चार क्लैन्स हैं, राइट। ये जो चारों क्लैन्स हैं इनका स्ट्रक्चर भी एक होना चाहिए और इनका फंक्शन भी एक होना चाहिए। ये ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन कब बनती है? जब ये एक साथ आ सकती हैं in terms of certain crisis या in turn of certain issues. अगर आप इसकी डेफिनेशन भी देखो, मैं आपको समझाऊंगी विद एग्जांपल कि ये लोकल कम्युनिटीज हैं, क्लैन हो सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन हो सकते हैं, एज सेक्ट हो सकते हैं, हम एक ही चीज समझेंगे जो कि पोटेंशियली इंटीग्रेट हो सकती हैं एज पर नीड, राइट। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है एसोसिएशंस। एसोसिएशंस में क्या हो सकता है, चार डिफरेंट एसोसिएशंस हैं जिनका स्ट्रक्चर भी सेम है, फंक्शन भी सेम है, राइट। अब इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है चेने वॉरियर क्लब। ये जो चेने वॉरियर क्लब है ये बेसिकली एक मिलिट्री क्लब है। तो जब भी आपके डिस्प्यूट्स होते हैं तो ये मिलिट्री क्लब जो है एक साथ आ जाता है फॉर इशू रेजोल्यूशन। सिमिलरली जो आपके Winnipeg Red Indians of Wisconsin है, है तो ये क्लैन, राइट। अब इस क्लैन में क्या है, एक पूरा क्लैन है जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे क्लैन्स हैं और इसमें ऑलरेडी डिसाइडेड है कि डिफरेंट क्लैन्स क्या होंगे। क्लैन्स का नाम भी है इनमें, आप देखोगे किसी क्लैन का नाम है थंडरबर्ड क्लैन, किसी क्लैन का नाम है वुल्फ क्लैन, राइट। और इन इन क्लैन्स का अगेन स्ट्रक्चर और फंक्शन एक तरह का होगा, but in terms of certain necessities ये सारे के सारे क्लैन्स एक साथ आ जाते हैं। लेट्स से कोई मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट हो, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन हो, दे अगेन कम टुगेदर।
यानी कि ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन बनने का सबसे पहला क्राइटेरिया क्या है कि जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन बन रही है this will be group of communities, लेकिन ये जितनी भी ग्रुप ऑफ कम्युनिटीज हैं इन सभी कम्युनिटीज का स्ट्रक्चर और फंक्शन एक जैसा होना चाहिए and they can potentially come together in terms of a crisis. और सबसे पहला एग्जाम्पल आप मिलिट्री क्लब का दोगे which is your Cheyenne warrior club. यहाँ पे भी आप देखोगे अथॉरिटी लोकल लेवल पे तो बहुत इनफॉर्मल है कि इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस में, इन सभी कम्युनिटीज में कोई फॉर्मल हेड नहीं होता। फॉर्मल हेड क्यों नहीं हो रहा पता है? बिकॉज अगर फॉर्मल हेड होता तो ये कम्युनिटी साथ आती तो कितना कॉन्फ्लिक्ट हो जाता कि अब कौन टोटली हेड करेगा। So that's a separate sort of organisation, right? क्योंकि अब मान लो हेड ए है, बी है, सी है, डी है, when they come together now who will lead. इसीलिए कोई फॉर्मल हेड्स नहीं होते इन ऑर्गेनाइजेशंस के। ये चार या पांच या लेट्स से कितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हो सकती हैं जिनका स्ट्रक्चर और फंक्शन सिमिलर है and they can come together for some particular agenda. Again similar है बिकॉज अनसेंट्रलाइज सोसाइटीज हैं तो सोशल डिफरेंशिएशन भी इगैलिटेरियन है कि access to resources, access to power सबके लिए ओपन है, लेकिन मिलेगा किसे, that could be different thing. For example मान लीजिए मिलिट्री क्लब है तो सभी लोग अगर <clears throat> पोटेंशियल मिलिट्री हेड्स बनना चाहते हैं बन सकते हैं, लेकिन बनेगा कौन, that can depend on the community. ठीक है जी, सिंपल था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपके ये दो तो एग्जाम्पल थे अनसेंट्रलाइज्ड के, बैंड भी आपका अनसेंट्रलाइज्ड था और ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन भी। अब बात शुरू होती है आपकी सेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन की। अब सेंट्रलाइज में बेसिकली क्या है, सेंटर ऑफ अथॉरिटी किसी के पास जो है सीमित है, प्लस रैंक्स भी पॉसिबल है। देखिए रैंक का मतलब है कि सब इगैलिटेरियन नहीं है, एक लेवल पे नहीं है, राइट। जैसे ही आम आदमी और एक कोई टॉप पे हो गया तो हमने क्या किया, हमने रैंक्स बना दी, right. So having one leader at the top also differentiate between the ranks. So कहीं ना कहीं अब सोसाइटी इगैलिटेरियन नहीं रह गई, अब सोसाइटी में रैंक सिस्टम आ गया। अब आप कहोगे यहाँ पे मैम वहां पे भी तो there was somebody at the head, बिल्कुल सही बात है, लेकिन यहाँ पे अब एक प्रॉपर हेड बन गया है। हाउ दैट will work, मतलब मान लीजिए कि वो हेरिडिटरी बनेंगे या वो किसी फ्यूड से बनेंगे, ये डिपेंड कर सकता है। और यहाँ पे एक दो चीजें हैं जो एडिशनली और डिफरेंट है। कैसे, यहाँ पर अगर मैं आपको कैटेगोरिकली समझाऊं, अब आप ज्यादा अच्छे से समझोगे। हमने ट्राइब्स में क्या पढ़ा था कि मान लीजिए चार डिफरेंट ट्राइब्स हैं, जब वो एक साथ आ गई तो हमने एक पर्टिकुलर ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन बना दी, लेकिन वहां कंडीशन क्या थी कि इन चारों का स्ट्रक्चर भी अलग होना चाहिए था, फंक्शन भी, सॉरी स्ट्रक्चर और फंक्शन एक होना चाहिए था। चीफडम में क्या होता है कि ये चारों एक साथ आ रही हैं लेकिन इनका स्ट्रक्चर और फंक्शन जो है डिफरेंट हो सकता है, right. There is a possibility कि जितनी कम्युनिटीज आई हैं वो स्ट्रक्चरली और फंक्शनली डिफरेंट हो।
चीफडम का बेसिक एजेंडा क्या है कि आप बहुत सारी लोकल कम्युनिटीज को इंटीग्रेट करके एक साथ ले आते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो कम्युनिटी स्ट्रक्चरली और फंक्शनली सेम हो। अगर वो स्ट्रक्चरली और फंक्शनली सेम होती तो वो ट्राइब्स बन जाती, लेकिन अब वो स्ट्रक्चरली और फंक्शनली डिफरेंट है, यहाँ पे चीफडम बनेगा। And the second most important thing being, जब ये सब एक साथ आ गए, now they are under one particular chief. ये चीज जो है ट्राइब्स में नहीं थी। ट्राइब्स अगेन अनसेंट्रलाइज सोसाइटीज थी, ट्राइब्स बिल्कुल एक साथ आई थी because they wanted to achieve an objective, for example dispute resolution. यहाँ पे एक तो all these things will have their own agendas, plus now they'll come under one single leader that will be your chief. तो यूजुअली ये कम्युनिटीज बहुत ज़्यादा बड़ी होती हैं, राइट, रैंक सिस्टम होता है और एक सेंट्रलाइज लीडरशिप भी होती है। यहाँ पे अब मोड ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में एक चीज ऐड हो जाती है, दैट इज रीडिस्ट्रीब्यूशन। रीडिस्ट्रीब्यूशन का पहले भी हमने एग्जाम्पल पढ़ा है, जो मैंने आपको पॉटलैश बताया है ब्रिटिश कोलंबिया में, कि चीफ जो है रीडिस्ट्रीब्यूट करता है सामान को। सिमिलरली यहाँ पे जो फीजी चीफ्स है वो भी जो है गुड्स को भी रीडिस्ट्रीब्यूट करते हैं और लेबर को भी रीडिस्ट्रीब्यूट करते हैं, राइट। तो यहाँ पे redistribution major mode of distribution माना जाता है, लेकिन छोटे लेवल्स पे, क्योंकि बहुत सारी डिफरेंट कम्युनिटीज एग्जिस्ट कर रही हैं, रेसिप्रोसिटी भी विद इन द कम्युनिटी पाई जा सकती है। तो 100% रीडिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा, लेकिन मेजॉरिटी चीफ ही डिसाइड करते हैं कि किस तरह से रिसोर्सेज जो हैं डिस्ट्रीब्यूट होंगे। अब देखो, चीफडम जब बहुत ही स्ट्रिंजेंट बन जाता है ना, जब ऐसा होता है कि चीफ सारे रिसोर्सेस अपने लिए रखने लगे या चीफ अपनी अथॉरिटी को मेंटेन करने के लिए आर्मी का यूज करने लग जाए और फॉर्मल स्ट्रक्चर्स बन जाए, तो यही चीफडम जो है इवेंचुअली बन जाती है स्टेट्स। अब स्टेट जो है, अगर आप मॉडर्न स्टेट की बात करो, यहाँ पे भी ऐसा ही है, सेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग ही है। तो चीफडम की तरह जो कम्युनिटीज थी वहां पे भी सेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग ही होती थी over a lot of other communities, लेकिन यहाँ पे एक फॉर्मल इंस्टीट्यूशन बना दिया जाता था। For example legislature functions, executive functions, judicial functions, है ना, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन फंक्शंस, ये सभी फंक्शंस जो है अलग-अलग डिफाइन कर दिए जाते थे, राइट। अब ध्यान रखना, फंक्शन अलग-अलग डिफाइन कर रहे हैं, जरूरी नहीं है कि हर चीज को अलग-अलग जो है बंदा ही एग्जीक्यूट कर रहा हो। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हेहे ऑफ तंगानी ऑफ अफ्रीका। यहाँ पे जो चीफ था, चीफ के पास ही सारे के सारे फंक्शंस थे, चीफ ही वहां की लेजिस्लेटिव अथॉरिटी था, चीफ ही वहां की जुडिशरी था और चीफ के पास ही सारी पावर्स थी। But at least things were differentiated कि ये इसका लेजिस्लेटिव फंक्शन है, ये इसका जुडिशियल फंक्शन है, ये इसका डिस्प्यूट रेजोल्यूशन फंक्शन है। अब यहाँ पे एक और चीज जो आपको समझनी है, ये चीफ और स्टेट में पहला चीज तो डिफरेंशिएशन का यही है कि इंस्टीट्यूशंस बन गए, लेकिन अगर सब कुछ सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी ही करा रही है तो चीफडम से करा ले, स्टेट की क्या जरूरत है ना। यहाँ पे एक चीज समझो, चीफडम में हमने कोई भी ऐसा मैकेनिज्म नहीं समझा जिससे चीफ अपनी पावर को एनफोर्स करा सकता है। देखो, एक तो चीज क्या होती है कि चीफ हेड है, मुझे चीफ की बात माननी है, that's how the communities were. ऐसा कोई फॉर्मल मैकेनिज्म नहीं था जिससे कि चीफ अपनी बात मनवा सके। मान लीजिए कि आपने कोई डिस्प्यूट रेज किया तो चीफ की मर्जी थी क्या करना है, there was no formal mechanism to deal with the dispute. और मान लीजिए कि आपने चीफ की बात नहीं मानी, so there was no formal mechanism for punishment, right. उसमें क्या था, चीफ की जैसे मर्जी होगी चीजें वैसे चलेंगी। So people use to listen to your chief just because वो हेड है। तो चीफ के पास कोई एनफोर्सिंग मैकेनिज्म नहीं था यहाँ पे, राइट। अब ये जो एनफोर्सिंग मैकेनिज्म है ये स्टेट में लाया गया, यहाँ एक प्रॉपर मैकेनिज्म बनाया गया with the help of institutions. यहाँ पे पावर को गवर्न किया गया हर एक चीज को डिफरेंशिएट करके कि आप पावर कलेक्ट, आप टैक्सेस कलेक्ट भी कर सकते हो, कोई टैक्सेस ना पे करे तो उनको किस चीज से आप जो है पनिश करोगे, उसके लिए लॉज भी आए। सो बेसिकली स्टेट का बेसिक एजेंडा क्या था, मैकेनिज्म सेट करना कि जो एट द टॉप है उसकी बात जो है सारे सुने। और मैकेनिज्म्स कैसे सेट किए गए, with the help of differentiating between different functions, legislature, executive, judiciary. और इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हे हे ऑफ तंगानिया ऑफ अफ्रीका, जो मैंने आपको बताया कि ऑल्दो डिफरेंट फंक्शंस थे पर सारे फंक्शंस किसके पास थे, चीफ के पास थे। Now chief had a mechanism कि अगर कोई रूल्स को फॉलो नहीं करता तो क्या मैकेनिज्म है कि उनको जो है पनिश किया जा सके। अब क्योंकि सोसाइटीज बहुत बड़ी हो गई, रिसोर्सेज वैसे डिस्ट्रीब्यूट हो गए, तो यहाँ पे आपका इवेंचुअली कास्ट, क्लास, ये सभी जो है इश्यूज जो है बनने शुरू हो गए। एंड इवेंचुअली दिस स्टेट का जो भी कॉन्सेप्ट था, this has led to our modern societies. Modern societies में चीजें बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गई हैं, राइट। लेकिन आपको एक बेसिक डेफिनेशन पता होनी चाहिए जो कि एकेडमिकली आप अपने एग्जाम में यूज करेंगे। ना मैं आपको हर टॉपिक के साथ बहुत सारे एग्जाम्पल्स या केस स्टडीज बता देती हूँ, जरूरी नहीं है आप सारे के सारे याद रखें। आप जो है अगर बेसिक एक दो चीजें भी याद रख लेते हैं आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे। लेकिन I will keep on giving you lot of examples, अगर आप याद कर सके तो डेफिनेटली आपका आंसर बहुत ज्यादा इनरिच होगा। तो आज हमने काफी डिटेल में देखा है कि किस तरह से एक सिंपल बैंड ऑर्गेनाइजेशन बनी, राइट। यहाँ पे आप देखोगे सिंगल कम्युनिटी की बात है, फिर हमने देखा कि सिमिलर कम्युनिटीज जब एक साथ आई तो वो ट्राइब्स बन गई, राइट। लेकिन ऐसी भी पॉसिबिलिटी थी जब एग्रीकल्चर बढ़ा, जब टेरिटरीज डिजाइन हुई कि एक चीफ ने बहुत सारी डिफरेंट ट्राइब्स को जो है अपने अंडर जो है कंट्रोल कर लिया। और ज़रूरी नहीं था कि ये जो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनका स्ट्रक्चर और फंक्शन सेम हो, देयर वाज अ पॉसिबिलिटी कि इनके स्ट्रक्चर फंक्शन डिफरेंट हो सकते हैं। लेकिन जब चीफडम के फंक्शंस को एनफोर्स करने की बात आई तो एनफोर्सिंग मैकेनिज्म्स को बनाने के लिए, और क्योंकि सोसाइटीज बहुत बढ़ रही थी, प्रॉपरली स्टेट को बनाया गया जहां पे सेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग हुई और वहीं से जो है आपकी मॉडर्न स्टेट की शुरुआत हुई। तो अगेन ये भी एक सेंट्रलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन का एग्जाम्पल है। ठीक है जी। सो आई होप आपको बहुत बेसिक चीज़ें समझ में आई हैं। यही बेसिक्स हैं जो आपको एग्जाम में मार्क्स दिलाएंगी। तो पढ़ते रहिए, कोशिश करते रहिए कि बहुत ज़्यादा रिविजन्स करें, लेकिन कोशिश कीजिए कि आप सीक्वेंस में पढ़ें, डे थ्री से शुरू करके आप डे टेन की तरफ जाएं, और आप देखेंगे जब आप बिल्कुल ही कैटेगोरिकली सीक्वेंस में चीज़ें पढ़ेंगे आपका लाइन ऑफ थॉट बहुत क्लियर होगा और आपकी conceptual clarity leaps and bound से बढ़ जाएगी और वही चीज़ आपके आंसर्स में भी रिफ्लेक्ट होगी। तो आज के लिए इतना ही। Keep studying, keep revising, all the best, bye bye.